Hello friends, Honey Kumar Sharma from GFE Group. Thank you so much for the valuable response. Again and again you are liking the videos and liking the series. Thank you so much again. आज मैं आपके लिए जो प्रोडक्ट लेके आया हूँ ये थोड़ा डिफरेंट प्रोडक्ट है। मे बी सभी लोग ये प्रोडक्ट नहीं करते होंगे, बट जो लोग कर रहे हैं उसमें ये बहुत ही बढ़िया मुनाफा कमा रहे हैं। वो प्रोडक्ट क्या है? वो प्रोडक्ट का नाम है फेरो सिलिको मैग्नाइस। मैं रिपीट करता हूँ, फेरो सिलिको मैग्नाइस। ये आप गूगल पे भी डालेंगे तो आपको आइडिया आ जाएगा। आपको इमेज पे जाना है। ये काले पत्थर जैसा होता है, ये मैं आपको क्लियर कर दूँ जिन्हें नहीं पता है उनके लिए। ये काले पत्थर जैसा होता है, बट ये इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है दिनों दिन। तो इसका सबसे पहले एच एस कोड पता कर लेते हैं कि भाई एच एस कोड क्या है इसका। सो seven two zero two three triple zero ये इसका एच एस कोड है और इसे कहते हैं वापस से फेरो सिलिको मैग्नाइज, ये प्रोडक्ट का नाम है। अगर हम बात करते हैं एक्सपोर्ट की 2021 एंड 2022 में, तो इसका टोटल मिला के जो एक्सपोर्ट हुआ है 11,360 करोड़। 11,360 करोड़ का इंडिया ने एक्सपोर्ट करा है 21 एंड 22 में, जो कि बढ़कर 22 एंड 23 में 11,717 करोड़ का एक्सपोर्ट हुआ है, जो कि ऑलमोस्ट 3 से 5% का ग्रोथ रेशियो है। और ये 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 जो प्रोडक्ट है ये सभी लोग नहीं कर रहे हैं, ये कुछ ही लोग कर रहे हैं, इसीलिए इसमें 11,000 करोड़ का एक्सपोर्ट हो रहा है। अगर हम बात करते हैं टारगेट कंट्रीज की, ये प्रोडक्ट अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो आप किस कंट्री को टारगेट करेंगे? So Italy, Japan, UAE, Egypt, Turkey, Taiwan, Bangladesh, Malaysia, Saudi Arabia, Oman और प्लस एंड प्लस बहुत सारी कंट्रीज है, बट ये टॉप की कंट्रीज है जिसको आप टारगेट कर सकते हैं। अगर आपको ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करना है तो ये कंट्रीज आपके लिए बेस्ट रहेगी। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट बेनिफिट की। मैंने आपको कहा कि ये बहुत तगड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट हो रहा है। सो रॉड डैप गवर्नमेंट बेनिफिट इस पर नहीं है, I am sorry for that, but duty drawback इस पर वन परसेंट है। तो जो भी आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसका ड्यूटी ड्रॉबैक आपको वन परसेंट मिल जाएगा। बात करते हैं कौन से मेजर पोर्ट सबसे ज़्यादा यूज़ हुए हैं। अगर ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट हो रहा है तो ये प्रोडक्ट कहीं ना कहीं ये पोर्ट के आसपास में ही से ही कहीं ना कहीं पे मैन्युफैक्चरिंग हो रहा होगा या पॉलिशिंग हो रहा होगा या इसकी इंडस्ट्री वाइज जो खुदाई हो रही होगी वो सब कुछ। सो कहाँ कौन से ऐसे मेजर पोर्ट्स हैं? So Visakhapatnam port, S E Z Vizag, Kolkata C, I C D Dungarpur and Petrapole land, ये कुछ मेजर पोर्ट्स हैं जहां से ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होता है। आई होप ये आपको सीरीज़ समझ में आ रही होगी, प्रोडक्ट समझ में आ रहे होंगे। आपके कोई भी सवाल जवाब हैं प्लीज़ आप कमेंट में बता सकते हैं। We will try our best कि हम आपको उस पर बेस्ट से बेस्ट आउटपुट निकाल के दे सकें। सो, फिलहाल में ये प्रोडक्ट के लिए इतना ही। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नए प्रोडक्ट के साथ और नई कंट्रीज़ के साथ। Honey Kumar Sharma from GFE Group, thank you so much.